खमा गनीसा, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैं अपनी शादी के टाइम कौन से प्रोडक्ट्स लेकर जा रही हूँ। मैंने जितने भी प्रोडक्ट लिए हैं बहुत सोच समझ कर लिए हैं और अगर मैं किसी प्रोडक्ट का शेड बताती हूँ तो उसका ये मतलब है कि वो मेरे स्किन टोन को मैच हो रहा है। ब्लू हेवन का नेल डिपर, जिसे नेल डिप करते ही नेल पेंट रिमूव हो जाती है। ये है इनसाइट का प्राइमर। प्राइमर आपको लेना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो फाउंडेशन आपके फेस के अंदर चला जाएगा और पिंपल्स हो जाएंगे। ये है वैसलीन का सनस्क्रीन लोशन, धूप से भी बचा जा सकता है क्योंकि इसमें सनस्क्रीन है। ये है मेबलाइन का फिटमी फाउंडेशन, जिसमें मेरा शेड है 125 न्यूड बीच। ये मीडियम कवरेज देता है। ये है अरोमा का सनस्क्रीन जो मिनरल बेस्ड है, इसके अंदर केमिकल नहीं है। एस पी एफ 30 यानी 300 मिनट तक धूप में रह सकते हैं इसको लगाने के बाद। ये है मेबलाइन की न्यूड लिपस्टिक, जिसका शेड है क्ले क्रश। न्यूड लिपस्टिक मुझे ज़्यादा अच्छी लगती है, पर पोशाकों पर रेड और डार्क लगाने पड़ते हैं, पर आप नॉर्मल सूट वगैरह पे ये लगा सकते हैं और बुटीक सूट पे भी कभी ये लुक ट्राई कर सकते हैं, बहुत अच्छा लगता है। ये शुगर का काजल मेरा फेवरेट है क्योंकि ये एक तो फैलता नहीं है और ऊपर से बहुत ही डार्क और बोल्ड कलर है इसका। मैंने आज तक जो भी काजल यूज़ किए है सब में से बेस्ट मुझे अभी तक यही लगा है। ये है माउथ फ्रेशनर, आप कोई भी ले सकते हैं। टूथब्रश और इनसाइट का मेकअप फिक्सर, इसको मुझे अभी तक यूज़ करना है पर इसके रिव्यू बहुत अच्छे थे इसलिए मैंने इसको लिया। इसके बाद है कलर बार का कॉम्पैक्ट पाउडर, जिसमें मेरा शेड है सैंडी न्यूड और ये एक ही बार में लग जाता है, बार बार अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये है एन वाई बे का मस्कारा, जिसमें वॉल्यूम, लॉन्ग लैश और कर्ल तीन टाइप आते हैं और मैंने ये वॉल्यूम वाला लिया है। ये है एन वाई बे का lip crayon bad guys choice, इसका शेड है और ये पिंक न्यूड है। प्राइस ऊपर नीचे होते रहते हैं क्योंकि ऑनलाइन डिस्काउंट चलते रहते हैं और जिस प्राइस पे मैंने लिया है वो ऊपर शो हो रहा है। ये इनसाइट का हाइलाइटर है जिसका शेड सेवेज बारबी है, आप कोई भी शेड ले सकते हैं। ये कर्व एंड लैशेस का फाउंडेशन है जिसको मैंने छोटे मोटे फंक्शन पे यूज़ करने के लिए लिया है। जीरो सिक्स मेरा शेड है इसमें। ये मेकअप अप्लाई करने के लिए स्पंज, रुमाल। ये बायोटिक का लिप बाम है जिसके अंदर कोई भी केमिकल नहीं है, पूरा नेचुरल है और ये हल्का हल्का लाल भी करता है होठों को, तो आप बाहर जाते वक्त तो इसको यूज़ कर सकते हैं, बाकी घर पे भी यूज़ कर सकते हैं। ये इनसाइट का कंसीलर है, डार्क सर्कल्स तो बहुत अच्छे से छुपाता है पर उसके साथ साथ अगर कोई डार्क पैचेस है तो उसको भी हाइड करता है। बिंदी का पैकेट तो ज़रूरी है। ये नेल कटर। नेक्स्ट है मेबलाइन की लिपस्टिक जिसका शेड है डिवाइन वाइन और ये बहुत ही क्रीमी है तो आसानी से लग जाती है। ये वेट वाइप्स है, आप कौन से भी ब्रांड का ले सकते हैं पर लेना ज़रूरी होता है क्योंकि अगर मेकअप यहाँ वहाँ फैल जाता है तो उसको हटाने में काम आता है। ये मुझे डॉक्टर ने रेकमेंड किया था डी एक्ने फेस वॉश और इसी का ही डी एक्ने सोप आता है जो मैं अपने फेस के लिए यूज़ करती हूँ। ये कुमकुमादी तैलम है जिसके अंदर कोई केमिकल नहीं है और मैं एज अ मॉइस्चराइज़र इसे यूज़ करती हूँ। आप कोई भी क्रीम या फेस ऑयल या इसे भी यूज़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट है नायका की लिपस्टिक, जिसका शेड है पेप टॉक यानी डार्क पिंक। ये छोटा सा बॉडी मिस्ट है, बड़े परफ्यूम की बॉटल बैग में नहीं कैरी कर पाऊँगी, इसलिए छोटी छोटी बॉटल्स ली है मैंने। ये है स्विस ब्यूटी की लिपस्टिक, जिसमें शेड है डार्क प्लम। डार्क कलर कुछ मैंने पोशाकों के लिए लिए हैं। ये है सीक्रेट की छोटी सी बॉटल, इसकी बड़ी बॉटल भी मैंने ली है क्योंकि इसकी फ्रेगरेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है। ये है इनसाइड की लिक्विड लिपस्टिक, इसका बेस्ट पार्ट यह है कि ये लॉन्ग लास्टिंग भी है और बजट फ्रेंडली भी है। ये है एन वाई बे का इल्यूमिनेटर, इसको आप ऐसे भी लगा सकते हैं तो पिंक ग्लो देगा क्रीम की जैसे, और अगर फाउंडेशन के साथ मिक्स करके लगाते हैं तो भी बहुत अच्छा ग्लो देता है। ये है लोटस का हर्बल सिंदूर, जिसके अंदर कोई केमिकल नहीं है और इसका जो शेड है वो रेड है। ये है फेसेस कनाडा का आईलाइनर, जिसके रिव्यू ऑनलाइन पे बहुत अच्छे थे, अभी मुझे इसको यूज़ करना बाकी है। ये है नायका की लिपस्टिक, जिसका शेड है महारानी ज़ीरो टू। अगर आपको परफेक्ट रेड चाहिए ना तो इसको ज़रूर लीजिएगा। और एक नेल पेंट है।